अस्सलाम guys, welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप PM Vishwakarma का टूल किट ऑर्डर कैसे करोगे और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि आप अपना PM Vishwakarma का एप्लीकेशन स्टेटस चेक कैसे करोगे। जैसे कि आपने सीएससी के थ्रू अपना PM Vishwakarma स्कीम के लिए अप्लाई किया था, तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपना 15000 का जो टूल किट है वो ऑनलाइन ऑर्डर कैसे करोगे और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि आप अपना जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो चेक कैसे करोगे, आपका जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव हुआ है या नहीं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुंच सके। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा PM Vishwakarma. PM Vishwakarma search करने के बाद आपके सामने PM Vishwakarma का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, pmvishwakarma.gov.in। उसके बाद आपको साइड पे एक ऑप्शन आ रहा है लॉगिन का, आपको इस पर क्लिक करना होगा। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे एप्लीकेंट बेनिफिशियरी लॉगिन पहला ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कभी-कभी साइट जो है वो स्लो होती है या डाउन होती है, तो आपको यहाँ पे पेशेंस रख के अपना जो एप्लीकेशन स्टेटस है चेक करना है, या आपको अगर अप्रूव हो गया है तो आप अपना यहाँ से टूल किट जो है वो ऑर्डर भी कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम डाला था। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ से लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे 6 डिजिट ओटीपी जो है वो सेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको वो यहाँ पे वो ओटीपी फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ से कंटिन्यू का एक ऑप्शन आ रहा है, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली आपको दिखाएगा जो आपका मोबाइल नंबर है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो गया है। उसके बाद यहाँ से आप अपनी उद्यम सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हो अगर आपका जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव हो गया है। जैसे कि यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस दिखा रहा है एक एप्लीकेंट का, यहाँ पे रिव्यू पेंडिंग बाय ग्राम पंचायत, अभी जो है इस एप्लीकेंट का जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव नहीं हुआ है। उसके बाद अगर आपको आ, अपना जो यहाँ पे टूल किट ऑर्डर करना करवाना होगा तो आपको यहाँ पे पहले एक ऑप्शन आ रहा है टूल किट ऑर्डर का, तो आप वहां से अपना जो टूल किट है वो ऑर्डर कर सकते हो। मैं आगे आपको वो भी दिखाऊंगा दूसरे एप्लीकेंट का लॉगिन करके कि आप अपना टूल किट जो है वो ऑर्डर कैसे करोगे। अगर आपको यहाँ से अपना एप्लीकेशन को एडिट करना होगा, आपको कहीं कोई गलती लगी है एप्लीकेशन में, तो आपको यहाँ पे I agree और यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप अपना यहाँ पे एप्लीकेशन जो है एडिट कर सकते हो। आ, या अगर आपको अपना एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड करना होगा, यहाँ पे आपको डाउनलोड का भी एक ऑप्शन आ रहा है, आपको नीचे आ, आना है। नीचे आने के बाद यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन पीडीएफ जो है वो डाउनलोड भी कर सकते हो।
उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है चूज़ फ्री टूल किट, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाएगा कि आपको जो है 15,000 का टूल किट मिलेगा। तो यहाँ पे आपको अपने हिसाब से जो आपको प्रेफरेड टूल किट टाइप सिलेक्ट करनी है, यहाँ से आप सिलेक्ट ऑप्शन एक के साथ भी जा सकते हो या आपको सिलेक्ट ऑप्शन टू के साथ भी जा सकते हो। यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपको कौन कौन सी किट चाहिए इसमें, तो आप उसी हिसाब से यहाँ पे अपना ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने सिलेक्ट ऑप्शन जो वन है वो सिलेक्ट किया। वन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद बताएगा congratulation you have successfully preferred a tool kit. आपका जो टूल किट है 15,000 का वो यहाँ पे सक्सेसफुली ऑर्डर हो जाएगा। ऑर्डर होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ टाइम वेट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्यूआर कोड जो है वो जनरेट होगा। उसके बाद आपको अपना क्यूआर कोड जो है वो डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आप अपना जो क्यूआर कोड है वो किसी ऑपरेटर से स्कैन करवाना होगा आपको। जैसे कि ऑपरेटर जो होगा वो यहाँ पे होगा, आ, ये अभी क्लियर नहीं है कि PM Vishwakarma का जो कोई भी ऑफिशियल होगा वो आपको क्यूआर कोड स्कैन करेगा और डायरेक्टली आपके अकाउंट में आपको ट्रांसफ़र हो जाएगा या आपको प्रेफर कर देगा कि आप टूल किट जो है वो किसी आ, दुकान से अपनी ले सकते हो। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी, आपको कोई कंफ्यूजन रहा तो मेरे यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन में इंस्टाग्राम लिंक दे रखा है, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हो। तो ये थी मेरी आज की video. Thanks for watching this video.